दोस्तों, साइंटिस्ट लगातार तरह तरह के एक्सपेरिमेंट करके हमारी इस दुनिया के बारे में और ज़्यादा समझने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अतीत में उन्होंने बेहद खतरनाक चीज़ों के साथ खिलवाड़ भी किया है जिन्हें वो पूरी तरह से नहीं समझते थे। और कुछ लोगों को डर था कि इसके खौफनाक अंजाम हो सकते हैं जो हमारे पूरे वातावरण को आग की लपटों में बदलने वाले परमाणु बमों से लेकर मैन मेड ब्लैक होल तक दुनिया को तहस नहस कर सकते हैं। वेल, तो पहन लीजिए अपने लैब कोट्स और साइंस गॉगल्स, क्योंकि हम नजर डालते हैं कुछ ऐसे डरावने एक्सपेरिमेंट्स पर जो इस दुनिया को तबाह कर सकते थे। गहरी खुदाई। तो सबसे पहले हम रशिया में 1970 के दशक की तरफ जा रहे हैं। ये वो समय था जब यूएसएसआर यूएसए के साथ युद्ध कर रहा था और दोनों देश ये साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि उनमें से ज्यादा ताकतवर कौन है। दोनों अलग-अलग जमीन के नीचे जितना ज्यादा हो सके उतनी गहराई खुदाई करने की कोशिश कर रहे थे ताकि ये पता लगाया जा सके कि नीचे क्या है। लेकिन जब 1966 में अमेरिका की कोशिशों को पैसे की कमी के कारण रोक दिया गया, रशिया ने खुदाई जारी रखी। 1970 से उन्नीस सौ चौरानवे तक रशिया ने धीरे-धीरे कोला पेनिनसुला पर दुनिया का सबसे गहरा गड्ढा खोद दिया। इन कोशिशों में एक मैन कॉलम से निकलने वाले कई सुपर डीप होल शामिल थे। सबसे गहरा, जिसे एस जी थ्री के नाम से जाना जाता है, सिर्फ 9 इंच चौड़ा था और 7.6 मील जमीन में नीचे तक गया था। ये छेद दुनिया की सबसे गहरी जगह मारियाना ट्रेंच की तुलना में 4000 फीट ज्यादा गहरा है। जहां जियोलॉजिस्ट और अर्थ साइंटिस्ट खुश थे, वहीं धार्मिक लोग डरे हुए थे। उनका मानना था कि ये छेद नरक में पहुंच जाएगा और शैतानों की सेना या शायद खुद शैतान को बाहर निकाल सकता है। उनमें से कुछ को ज्यादातर समझदार नतीजों की आशंका थी, जबकि कुछ ने उन छोटे शैतानों से बचने के लिए प्रार्थना की जो कि उस 9 इंच के छेद से बाहर निकल सकते थे। कुछ वैज्ञानिकों का मानना था कि इतनी गहराई पर इतनी तेजी से ड्रिल करने से जल्द ही इतनी चट्टानें टूट जाएंगी और इससे भूकंप आने की संभावना बढ़ जाएगी जिसे कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकेगा। लेकिन पता चला कि चिंता की कोई बात नहीं है। 7.6 मील के निशान तक पहुंचने के बाद अचानक से 356 डिग्री फ़ारेनहाइट गर्मी के कारण कोशिशें रुक गईं, जो साइंटिस्ट की किए गए प्रेडिक्शन की तुलना में कहीं ज्यादा गर्म था। अगर दुनिया में एक सेब होता ना, तो कोला सुपर डीप बोरहोल एक सेब के छिलके में छेद भी नहीं कर पाता। उन्नीस सौ पंचानवे में पैसों की कमी के कारण प्रोजेक्ट को रोक दिया गया था और वेल टू हेल को बंद कर दिया गया। भाई ऐसा लगता है कि शैतान का आना हमेशा के लिए टाल दिया गया है। प्लेग एक हथियार। दोस्तों, जैसे उन्नीस सौ नवासी में कोल्ड वॉर खत्म हुआ, व्लादिमीर पासिनिक नाम के एक सोवियत डायरेक्टर ने ब्रिटिश एम्बेसी को फोन किया और आश्चर्यजनक रूप से देश छोड़ने की बात की। अंग्रेज उसे ले आए, ये सोचकर कि उससे बहुत सी जरूरी जानकारी मिल सकेगी, लेकिन उसने जो खुलासा किया उसने उनको डरा दिया। व्लादिमीर लेनिनग्राद में institute of ultra pure biological preparation का डायरेक्टर था। उन्हें पता चला कि रूस ऐसे हथियारों पर काम कर रहा था जो खतरनाक कीटाणुओं या बैक्टीरिया का इस्तेमाल करते थे और वायरस और बीमारी फैलाते थे। ज्यादातर पश्चिमी ताकतें इस बात से अनजान थीं कि इन जैविक हथियारों को सोवियत संघ में फैले गुप्त केमिकल प्लांट्स और लेबोरेटरीज के नेटवर्क में डेवलप किया जा रहा था। वो फैलने वाली बीमारियां और वायरस के नए एंटीबायोटिक और वैक्सीन रेजिस्टेंस के रूपों को डेवलप करने की कोशिश कर रहे थे जो लोगों को कमजोर बना देंगे। व्लादिमीर जिस वायरस के बारे में सबसे ज्यादा जानता था वो येर्सिनिया पेस्टिस था, एक ऐसा बैक्टीरिया जो कि बुबोनिक प्लेग का कारण बनता। ऐसा माना जाता है कि चौदहवीं शताब्दी में इस बीमारी ने पूरे यूरोप की 60 प्रतिशत आबादी को खत्म कर दिया था। क्या इसका मतलब यह हो सकता है कि रशिया इसे दोहराने की साजिश रच रहा था? चिंताजनक रूप से व्लादिमीर ने खुलासा किया कि वो पहले से ही इस तरह के प्लेग को हथियार बना चुके थे और ऐसे हथियारों में डाल रहे थे जो दुनिया में कहीं भी निशाना बना सकते थे। अगर व्लादिमीर ने जो कहा था वो सच था तो रशिया का इरादा एक बटन को दबाने से पूरी आबादी का सफाया करने का था। ब्रिटेन का डर 1990 के दशक में ही बढ़ गया था, जब जासूस विशेषज्ञों ने व्लादिमीर द्वारा बताई गई जगहों के दिल दहला देने वाले सबूत देखे। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में जब सोवियत संघ का पतन हुआ तो उन जगहों में काम होना बंद हो गया। हालाँकि सबसे भयानक बात यह है कि ये कहीं भी नहीं बताया गया कि ये वायरस वाले इस युद्ध की कोशिशें कितनी बड़ी थीं या उसके बाद इसको क्या हुआ। मास्को ने बाकी दुनिया से वादा किया है कि रूस के पास अब जैविक हथियार का कोई प्रोग्राम नहीं है, जो मुझे उम्मीद है कि सही है। यार इमेजिन कीजिए कि दुनिया में हर महीने कई नई नई खतरनाक लाइलाज बीमारियाँ फैलाई जा रही हैं। हाँ, मुझे तो लगा कि सिर्फ कोविड ही बुरा था। तो इससे पहले कि एंटी वैक्सर्स आए और कमेंट सेक्शन को कोविड का नाम लेते ही भरना शुरू कर दें, नीचे दिए गए लाइक और सब्सक्राइब बटन को हिट करके मुझे वापस लड़ने में मदद कीजिए, और ये मेरे लिए नहीं बल्कि इंसानियत की खातिर कीजिए। और अगर साइंस की बात की जाए तो हम आगे किस गेम चेंजिंग एक्सपेरिमेंट का प्लान बना रहे हैं भाई? फसल से फैलने वाली बीमारी। तो दोस्तों, जब खाने की बात आती है तो दुनिया तीन तरह के बेसिक खानों पर निर्भर करती है, मक्का, चावल और गेहूँ। ये दुनिया भर में खपत की जाने वाली कैलोरी का इक्यावन प्रतिशत हिस्सा बनाते हैं। जाहिर है कि उनकी ग्रोथ में कोई भी रुकावट बड़ी समस्या पैदा कर सकती है, लेकिन उनमें से कुछ सबसे खराब फंगस या कीटाणुओं के कारण शुरू होती हैं। ये ऐसे फंगस हैं जो कि पौधों को जहरीला बनाते हैं और लाखों कीटाणु छोड़ते हैं जो कि एक बड़े इलाके को एक पल में खराब कर सकते हैं। गेहूँ और चावल के फंगस, जिसे पुकुनिया ग्रामिनिस और मैनगापोर्थे ग्रिसिया के रूप में जाना जाता है, अस्सी देशों में मौजूद है और उन्नीस सौ छियानवे में अमेरिका पहुंचे, जहां कई किसानों ने इसे एक अभिशाप के रूप में देखा। वहीं अमेरिका ने इसे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने का फैसला किया। सोवियत संघ की तरह अमेरिका के पास भी जैविक हथियार बनाने का एक प्रोजेक्ट था, लेकिन जब यूएसएसआर लोगों को नुकसान पहुंचाने वाले वायरस पर फोकस कर रहा था, दस्तावेजों से पता चलता है कि अमेरिका फसल से होने वाली बीमारियों को हथियार बनाने के तरीके खोजने की कोशिश कर रहा था। अगर एक बहुत ही खतरनाक तेजी से फैलने वाली वैरायटी को बनाकर स्प्रे या बम द्वारा फैलाया जा सकता है तो ये पूरे देश के फूड सप्लाई को बर्बाद भी कर सकता है। भयानक होने के अलावा इसकी खास परेशानी ये है कि इसे किसी एक देश को निशाना बनाने तक सीमित नहीं रखा जाएगा। ये देखते हुए कि ब्लाइट्स की अनअलर्ट किस्में कितनी आम है, ये उम्मीद की जाती है कि वो दुनिया के बाकी हिस्सों में फैल जाएंगी, जिससे दुनिया भर में भयानक अकाल पड़ जाएगा। कोई नहीं जानता कि क्या अमेरिका ने कभी इस खतरनाक क्रॉप डिजीज का इस्तेमाल किया है या उस पर कभी रिसर्च की है, लेकिन एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसके खाने में लगभग पूरी तरह से पिज्जा ही होता है, मुझे उम्मीद है कि वो कभी ऐसा नहीं करेंगे।
एलियन एपोक्लिप्स। दोस्तों 2020 में अमेरिका के डिफेंस डिपार्टमेंट ने अनजान फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स के ऐतिहासिक नेवी वीडियो जारी किए, जिनके बारे में वो कुछ बता नहीं सके। इनमें से कुछ ऑब्जेक्ट्स अचानक मुड़ने से पहले लगभग अड़तीस मील प्रति घंटे की हाइपरसोनिक स्पीड से जा रहे थे। ये कुछ ऐसा है जिससे ह्यूमन टेक्नोलॉजी अभी भी सदियों दूर है। डिफेंस डिपार्टमेंट के पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि ये एक एलियन एक्टिविटी है, लेकिन अगर वो मौजूद है तो नासा ने इसका पता लगाने के लिए SETI search for extra terrestrial intelligence programme को लॉन्च किया। सेटी साठ सालों से रेडियो टेलीस्कोप से आकाश की खोज कर रहा है और दूर के तारों की परिक्रमा करने वाले ग्रहों पर एलियंस की आवाजों की तलाश कर रहा है, लेकिन उन्हें अभी तक कुछ सुनाई नहीं दिया है। एम ई टी I programme, जिसका मतलब है मैसेजिंग एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल इंटेलिजेंस, उसको बेचैन वैज्ञानिकों के एक ग्रुप द्वारा प्रोएक्टिव ऑपरेशन के रूप में आगे बढ़ाया जा रहा है। एक जवाब को भड़काने की कोशिश में वो एलियंस को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजने का इरादा रखते हैं। अब जो कोई भी साजिश में यकीन नहीं करता उसके लिए ईटी को टेक्स्ट भेजने की ये सारी बातें काफी मजाकिया हैं, लेकिन अगर एलियंस के मौजूद होने की थोड़ी सी भी संभावना हो तो हम बड़े खतरे में पड़ सकते हैं। अभी तक ऑफ वर्ल्ड मैसेजिंग पर कोई निगरानी नहीं की जा रही है। इसका मतलब है कि एडवांस ट्रांसमिशन तकनीक तक पहुंच रखने वाला कोई भी बंदा ऊपर मौजूद ग्रहों से कुछ भी कह सकता है। मेरा मतलब है कि कुछ भी, भयानक अपमान और आपकी मां के चुटकुलों से लेकर अंतरिक्ष युद्ध की धमकी तक कुछ भी। लेकिन अगर वहां एलियंस मौजूद हैं तो वो इस तरह की धमकियों को हल्के में नहीं लेंगे। अगर वो हाईटेक यूएफओ सच में एलियन होते तो उनके हथियार निश्चित रूप से हमारे अपने हथियारों से कहीं बेहतर होते, जिससे हम पूरी तरह बेनकाब हो जाते और पूछताछ में कमजोर पड़ जाते। The Trinity test. दोस्तों 16 जुलाई 1945 को न्यू मैक्सिको के रेगिस्तान में इतिहास का पहला परमाणु बम विस्फोट किया गया। ट्रिनिटी टेस्ट अमेरिका और ब्रिटिश वैज्ञानिकों द्वारा युद्ध का एक ऐसा हथियार बनाने की कोशिश थी जो इतना खतरनाक होगा कि ये भविष्य के सभी दुश्मनों को डरा देगा। लेकिन हर साइंटिस्ट, यहां तक कि एनरिको फर्मी भी इस कॉन्सेप्ट से सहमत नहीं थे। इस नोबेल प्राइज विनर साइंटिस्ट ने इतिहास में पहला न्यूक्लियर रिएक्टर डिजाइन किया था, इसलिए वो इस टेस्ट से जुड़े खतरों से अच्छी तरह वाकिफ थे। उन्होंने एक छोटी सी चिंता जताई कि 22 किलोटन के बम के विस्फोट से तेजी से फ्यूजन शुरू होगा और एक चेन रिएक्शन शुरू हो जाएगा जो पृथ्वी के पूरे वातावरण को जला देगा। सीधे शब्दों में कहें तो ऐसी संभावना थी कि इस टेस्ट को करने से पृथ्वी पर मौजूद सभी प्राणियों का सफाया हो जाएगा। शुक्र है ये थ्योरी गलत साबित हुई और ट्रिनिटी टेस्ट बिना किसी गड़बड़ी के आगे बढ़ गया। लेकिन जब एक नोबेल प्राइज विनिंग साइंटिस्ट आपको बताता है कि आपका एक्सपेरिमेंट दुनिया को तबाह कर सकता है और आप फिर भी आगे बढ़ते हैं, तो भाई ये एक जुआ है। भले ही हम रेडियो एक्टिव आग में जलकर नहीं मरे, लेकिन इंसानियत को इस बात का अंदाजा नहीं था कि परमाणु हथियार कितने खतरनाक या भयानक हो सकते हैं। एक दशक से भी ज्यादा समय के बाद दुनिया भर की सेनाओं द्वारा परमाणु परीक्षण लापरवाही से किए जा रहे हैं, लेकिन जमीन पर मौजूद उनके जवानों को किसी भी तरह की सुरक्षा नहीं दी गई थी। उन्नीस सौ बावन में ऑपरेशन टम्बल स्नैपर के दौरान साइंटिस्ट ने कई स्थितियों में अपने नए परमाणु खिलौनों में विस्फोट करके उनकी सीमाओं को लांघना शुरू कर दिया। बम को केबल के एक नेटवर्क पर जमीन से 300 फीट ऊपर लटका दिया गया था और फिर उड़ा दिया गया। जैसे ही प्लाज्मा बॉल फैलती है, रेडिएटिंग एनर्जी गर्म हो जाती है और आग के ठीक आगे मौजूद केबल्स को एवेपोरेट कर देती है, जिससे नीचे की तरफ अजीबोगरीब स्पाइक्स देता है। तब से लेकर अब तक इंसानों ने करीब 13,500 परमाणु बम बनाए हैं, जबकि वैज्ञानिकों का मानना है कि किसी एक देश को पूरी तरह तबाह करने के लिए सिर्फ 100 की जरूरत होती है। हे भगवान, भले ही उन सभी परीक्षणों ने दिखा दिया कि इंसान अक्लमंद होते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि हम वास्तव में कुछ भी नहीं सीखते। मैन मेड ब्लैक होल। दोस्तों, जब 1999 में न्यूयॉर्क में एकदम नया रिलेटिविस्टिक हैवी आयन कोलाइडर या शॉर्ट में आर एच आई सी खोला गया तो पूरी दुनिया ने अपनी सांसें रोक ली। इस कोलाइडर को चार्ज पार्टिकल्स को तेज करने के लिए डिजाइन किया गया था, जो कि पृथ्वी पर मौजूद सारे बिल्डिंग मटेरियल को लाइट की स्पीड के करीब बनाता है, जो कि लगभग एक लाख छियासी हजार मील प्रति सेकंड। इससे पहले कि वो सब एक बंद जगह में आपस में एक साथ टकराएं, बिग बैंग के जैसे इन टकरावों से 4 ट्रिलियन डिग्री तक के तापमान के साथ छोटे super dense material fibre ball बनने लगेंगे। इसलिए साइंटिस्ट इस ऑपरेशन को शुरू करने के लिए बेताब, लेकिन जल्दी ही एक चौंकाने वाली खोज ने सुर्खियां बटोरी। एस्ट्रोफिजिक्स में ब्लैक होल मजबूत ग्रेविटेशनल फोर्स बनाते हैं जो आसपास मौजूद सभी चीजों को अपनी तरफ खींच लेते हैं, और यहाँ तक कि एक एटम की साइज का एक ब्लैक होल भी माउंट एवरेस्ट के मास के बराबर होगा, और इससे भी बड़ी कोई भी चीज दुनिया को चीरकर अंदर से बाहर तक निगलने के लिए काफी होगी। लेकिन जोखिम छोटा था, इतना छोटा कि 10 साल से भी कम समय के बाद स्विट्जरलैंड के जिनेवा में एक और इससे भी बड़ा कोलाइडर को बनाया गया, जिसे लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर कहा जाता है। पार्टिकल 16.6 मील लंबे ट्रैक के 11,000 से ज्यादा लैप्स को बहुत ही कम समय में पूरा कर लेते हैं, जो टकराने से पहले पलक झपकते ही खत्म हो जाते हैं, और ये अपने साथ और भी खतरे लेकर आता है। एक थ्योरी ने दावा किया है कि टक्कर के कारण क्वार्क एक तरह के एलिमेंट्री पार्टिकल रीअरेंज हो जाएंगे और छोटी चीजों में सिकुड़ जाएंगे। उन्हें स्ट्रेंजलेट्स कहा जाता है। इन्फेक्शन द्वारा ये उनके चारों तरफ की हर चीज को प्रभावित करेगा और पृथ्वी को सिर्फ 330 फीट चौड़े एक हाइपरडेंस एरिया में बदल देगा। ये फुटबॉल के मैदान से भी छोटा है। वेल, जहां तक मुझे पता है हम सभी अभी भी जिंदा हैं, लेकिन अगर निकट भविष्य में जिनेवा या न्यूयॉर्क गायब हो जाते हैं और आसपास के सभी देशों को अपनी तरफ खींचना शुरू कर देते हैं तो हम समझ जाएंगे कि ऐसा क्यों है। Project seal. दोस्तों, न्यूजीलैंड नए हथियार डेवलप करने की तुलना में अपने फ्रेंडली हैबिटेट के लिए ज्यादा जाना जाता है, लेकिन प्रोजेक्ट सील के हिस्से के रूप में इस देश ने 1944 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान नकली सुनामी बनाने के लिए अमेरिका के साथ मिलकर काम किया। लेकिन अब सुनामी जो पानी के अंदर भूकंप द्वारा लाई गई लंबी ऊंची समुद्री लहरें होती हैं, न्यूजीलैंड के लिए कोई नई बात नहीं है। ये विशाल लहरें तट पर 10 मील तक पहुंच सकती हैं और 100 फीट ऊपर उठ सकती हैं, जिससे सब कुछ तबाह हो सकता है। अगर उन्हें आर्टिफिशियली बनाया जा सकता है तो उनके ऑपरेटर जानबूझकर दुश्मन के बंदरगाहों, नौसैनिक ठिकानों और यहाँ तक कि पूरे शहरों का सफाया कर देंगे। लेकिन भूकंप के बिना आप पानी की दीवार कैसे बना सकते हैं, यहाँ तक कि उस आकार के एक छोटे से हिस्से जितने भी? जवाब था ट्रिनिट्रोटोल्यून, जिसे आमतौर पर बहुत ही विस्फोटक केमिकल टीएनटी के रूप में भी जाना जाता है। समुद्र के तल से सतह तक वैज्ञानिकों ने दक्षिण प्रशांत महासागर में लगभग सैंतीस सौ विस्फोट किए उन्होंने टीएनटी के अलग अलग लेवल का इस्तेमाल करके लहरों की ऊंचाई के साथ एक्सपेरिमेंट किए, जो कुछ ग्राम से लेकर 660 पाउंड तक थे। आखिरकार वो इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि 2200 टन टीएनटी से बने लगभग 10 बमों की 5 मील लाइन को विस्फोट करके वो 40 फीट ऊँची एक भयानक मैन मेड विशाल लहर बना सकते हैं। एकमात्र समस्या ये थी कि विस्फोटकों की पोजीशन महत्वपूर्ण थी, यहाँ तक कि एक छोटा सा बदलाव भी लहर को ताकतवर से कमज़ोर कर देगा। लेकिन छह महीने बाद जैसे ही वेस्टर्न अलाइज युद्ध के अंत तक पहुँचे, प्रोजेक्ट सील को बंद कर दिया गया। इसकी असली ताकत को कभी भी पूरी तरह से महसूस ही नहीं किया गया था, जो एक अच्छी बात है, क्योंकि अगर ये लोकप्रिय हो जाता तो किनारे इंसानों के लिए सुरक्षित नहीं रह जाते। और कोई भी पागल बेवकूफ़ जिसके पास एक बड़ी शक्तिशाली एक्सप्लोजिव डिवाइस होती, वो दुनिया को तबाह करने की कोशिश कर सकता है, जिससे बहुत ज़्यादा बर्बादी और मौतें हो सकती हैं। लेकिन इसने वैज्ञानिकों को 1950 के दशक के बाद भी पानी में परमाणु हथियारों के असर को टेस्ट करने से नहीं रोका। ऑपरेशन हार्ड टैंक के दौरान हवाई के तट पर पानी के नीचे कई परमाणु बम उड़ाए गए, जिससे विशाल लहरें पैदा हुई, जो उनके जहाजों को पूरी तरह से निगल गईं और जल्द ही किनारे पर पहुँच गईं। यार शुक्र है किसी भी देश ने अभी तक परमाणु हथियारों के साथ प्रोजेक्ट सील को फिर से दोहराने की हिम्मत नहीं की। Project volcano. तो दोस्तों, हमने सुना कि पहला परमाणु बम दुनिया को खत्म कर सकता था और हमने परमाणु बमों के कारण होने वाली सुनामी के खतरनाक अंजामों को भी देख लिया। लेकिन अंडरग्राउंड परमाणु हथियारों के बारे में आप क्या कहेंगे? ओके, तो जब मैं इसे साफ साफ कहता हूं तो हकीकत कम बेवकूफाना ज्यादा लगती है। लेकिन अगर हम 1988 के समय में वापस जाते हैं और सोवियत यूनियन की तरफ जाते हैं तो साइंटिस्ट ठीक यही कर रहे थे। कोल्ड वॉर के समय सोवियत साइंटिस्ट किर्गिस्तान में मौजूद एक जगह पर टेक्टोनिक बम का परीक्षण कर रहे थे। प्रोजेक्ट मर्क्यूरी का इरादा एक अंडरग्राउंड परमाणु बम विस्फोट करके भूकंप के फोर्स को कमजोर करके दूर से भूकंप को ट्रिगर करने के एक नए तरीके को डेवलप करना था। अगर वो कामयाब होते तो ये उन्हें दुनिया में लगभग कहीं भी खतरनाक भूकंप पैदा करने की शक्ति देता। ये एक सबसे अच्छा अंडरग्राउंड हथियार होगा। हालाँकि इस बारे में कोई जानकारी मौजूद नहीं है कि अंडरग्राउंड ब्लास्ट कितना बड़ा था, पर यह टेस्ट कामयाब रहा, जिसने आगे प्रोजेक्ट वॉल्केनो के लिए रास्ता खोल दिया। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में अजरबैजान के सोवियत संघ से अलग होने के बाद वहां किए जाने वाले एक्सपेरिमेंट बंद हो गए और शुक्र है कि इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया। इसके बारे में सबसे परेशान करने वाली बात यह थी कि ये दावा किया गया था कि प्रोजेक्ट वॉल्केनो यूनाइटेड स्टेट्स में येलोस्टोन नेशनल पार्क को उड़ाने के रशिया के प्लान से जुड़ा हुआ था। येलोस्टोन एक सुपर वॉल्केनो के ऊपर बनाया गया था। अगर ये फटता है तो एक नॉर्मल ज्वालामुखी की तुलना में एक हजार गुना ज्यादा शक्तिशाली होता। एटमॉस्फेयर में फेंकी गई राख और मलबे की मात्रा उत्तरी अमेरिका के ज्यादातर हिस्सों में फैल जाती, जिससे अनगिनत पौधों और लोगों की मौत हो जाती, बिल्डिंगें ढह जाती, सड़क के रास्ते बंद हो जाते और हवाई यात्रा को रोक दिया जाता। इस बड़े विस्फोट को ट्रिगर करने के लिए एक न्यूक्लियर डिवाइस को अंडरग्राउंड रखना रूसियों को कोल्ड वॉर जीतने का एक शानदार तरीका लग रहा होगा। लेकिन उन्हें शायद इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो राख सूरज की रोशनी को इस हद तक रोक सकती थी कि पूरी दुनिया को थोड़ी देर के लिए ठंडा कर सके। इससे फसलों को भारी नुकसान हो सकता था, जिससे बड़े पैमाने पर अकाल पड़ सकता था, जिससे दुनिया कभी भी उबर नहीं सकती थी। और ये सब इस बात पर निर्भर है कि येलोस्टोन कब फूटता। हम्म, हमें रूसियों को धन्यवाद कहना चाहिए कि यूनियन सही समय पर बिखर गई।
स्टारफिश प्राइम। दोस्तों, दुनिया को खत्म करने की अपनी शक्ति के बावजूद इंसान ने ज़मीन के ऊपर, समुद्र में और ज़मीन के नीचे परमाणु हथियारों का परीक्षण किया है। वेल, कम से कम हमने अंतरिक्ष में परमाणु बम को विस्फोट करने की बेवकूफ़ी भरी कोशिश तो नहीं की है, है ना? आइए अब उन्नीस सौ बासठ की तरफ़ वापस जाते हैं। कुछ साल पहले अमेरिका ने पता लगाया कि दुनिया अपनी प्रोटेक्टिव मैग्नेटिक फ़ील्ड द्वारा रखी गई मज़बूत रेडिएशन के बेल्टों से घिरी हुई है। इनके खोजकर्ता जेम्स वैन एलन के नाम पर इनका नाम वैन एलन बेल्ट रखा गया। वो चिंतित थे क्योंकि अंतरिक्ष में भेजी गई कोई भी सैटेलाइट या एस्ट्रोनॉट इसके रेडिएशन के संपर्क में आएगा तो वो खतरनाक हो सकता है। इसलिए उन्होंने अंतरिक्ष में एक परमाणु हथियार का विस्फोट करके उन्हें न्यूक्लियर रेडिएशन से हटाने की कोशिश करने का सुझाव दिया। वैन एलन ने दावा किया था कि हथियार के रेडिएशन का बेल्ट पर किसी तरह का कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन वैन एलन गलत थे, बहुत ही गलत। 8 जुलाई उन्नीस सौ बासठ की रात को स्टारफिश प्राइम, जो कि एक 1.4 मेगाटन का बम था और हिरोशिमा पर गिराए गए बम से 500 गुना ज़्यादा शक्तिशाली था, हवाई के तट से लॉन्च किया गया था। लोग आस पड़ोस की छतों पर यह देखने के लिए जमा हो गए कि क्या वो इस घटना को देख सकते हैं, ये मानते हुए कि आकाश में एक तेज चमक होगी। प्रशांत महासागर से 250 मील ऊपर, जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की ऑर्बिट की ऊंचाई के करीब है, स्टारफिश प्राइम में विस्फोट किया गया और रात का आसमान अचानक दिन की तरह चमकने लगा। 15 मिनट के लिए विस्फोट से निकले चार्ज पार्टिकल्स पृथ्वी के वायुमंडल में मॉलिक्यूल से टकराते रहे और आसमान इंद्रधनुषी रंगों से जगमगा उठा, जिसे न्यूजीलैंड तक देखा जा सकता था, जबकि ये सुंदर लग रहा था। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में विस्फोट ने एक विशाल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स को ट्रिगर कर दिया था, जिसने रेडियो स्टेशंस को बंद कर दिया। इमरजेंसी सायरन बंद हो गए और पूरे हवाई में स्ट्रीट लाइट्स बंद हो गईं। इसके अलावा विस्फोट के सुपर चार्ज रेडिएशन ने पृथ्वी के चारों तरफ़ एक और नया आर्टिफिशियल रेडिएशन बेल्ट बना दिया। ये बेल्ट 10 सालों तक पृथ्वी के चारों तरफ़ घूमता रहा और इसके पास से गुजरने वाले सैटेलाइट से होने वाले जरूरी कम्युनिकेशन को भी नुकसान पहुँचा। ये किसी की भी उम्मीद से कहीं ज्यादा बुरा था, लेकिन अगर जियोमेट्रिक फील्ड को नुकसान पहुँचा होता तो पृथ्वी को अंतरिक्ष की अनगिनत कॉस्मिक रेज और सोलर एयर को खतरनाक रेडिएशन से कोई सुरक्षा नहीं मिलती। ये कुछ ही सालों में पृथ्वी पर मौजूद जीवन को मिटा देता। ये खुलासे इतने भयानक थे कि अंतरिक्ष में परमाणु हथियारों के इस्तेमाल पर रोक लगाते हुए उन्नीस सौ सड़सठ में आउटर स्पेस ट्रीटी पर दस्तखत कर दिए गए थे। वेल, ये इंसान के लिए एक छोटा कदम है और इंसानियत के लिए बहुत ही बड़ा सबक। प्रोजेक्ट सीरस। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि हम मौसम को बदल सकें, लेकिन 1940 के दशक में अमेरिका इस कल्पना को लेकर काफी आगे निकल गया था। अमेरिका में हर 10 साल में औसतन 17 तूफान आते हैं, जिससे सैकड़ों अरबों डॉलर का नुकसान होता है। इसके बावजूद वो तापमान में काफी सटीक और नाजुक सिस्टम पर निर्भर है। उनके सेंटर में गर्म और नम हवा ऊपर उठती है और उसकी जगह पर ठंडी हवा आती है। ये ताज़ी हवा फिर से गर्म हो जाती है और ऊपर उठती है और एक घूमने वाले पैटर्न को डेवलप करती है, जिससे तेज बारिश होती है, ओले बरसते हैं और 155 मील प्रति घंटे की रफ्तार से भी ज्यादा तेज हवाएं चलती हैं। 1940 के दशक के बीच में इसका पता लगाने के बाद अमेरिकी रिसर्चर्स ने अंदाजा लगाया कि अगर वो ड्राई आइस जैसे सुपर कोल्ड मटेरियल के इंजेक्शन से बढ़ती हुई गर्म हवा को डिस्टर्ब करते हैं, जो कि 109 डिग्री फ़ारेनहाइट है, तो वो तूफान को रोक सकते हैं। इस थ्योरी के पीछे का विज्ञान अच्छा नहीं था और इसमें कई खामियां भी थीं, लेकिन मौसम को कंट्रोल करने के लिए आकर्षण के कारण अमेरिका की सरकार इसे आजमाने के लिए इंतजार नहीं कर पा रही थी।
तो इस तरह से प्रोजेक्ट सीरस उन्नीस सौ सैंतालीस में शुरू हुआ। केप सेबल तूफ़ान के घूमते बादलों में 180 पाउंड ड्राई आइस छोड़ने से पहले जो चुपचाप अटलांटिक में जा रहा था, उसके ऊपर एक प्लेन को भेजा गया। लेकिन इसके बाद जो हुआ, वो सबसे खराब स्थिति थी। वैज्ञानिकों की भविष्यवाणी की तरह गायब होने के बजाय तूफ़ान ने अचानक दिशा बदल दी और जॉर्जिया के सवाना में लैंडफॉल बना दिया और दो मिलियन डॉलर का भारी नुकसान हुआ। या 24 मिलियन डॉलर से थोड़ा ज़्यादा है। मौसम के बहुत ही पेचीदा पैटर्न के साथ खिलवाड़ करना, जिसे वो पूरी तरह से नहीं समझते थे, ज़ाहिर तौर पर एक बहुत ही बुरा फैसला था। क्या होता अगर वो ज़्यादा बर्फ़ का इस्तेमाल करते और गलती से एक विशाल सुपर शक्तिशाली तूफ़ान पैदा कर देते, जिसे रोका नहीं जा सकता था? कौन जानता है कि तबाही कहाँ जाकर रुकती। कुछ हद तक शर्मिंदा। सरकार ने दावा किया कि तूफ़ान के साथ कभी छेड़छाड़ नहीं की गई थी, लेकिन सच्चाई आखिरकार बारह साल बाद कई मुकदमों के बाद सामने आई, लेकिन पता चला कि ये सब बेकार था। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि पिछले कई दूसरे तूफ़ान भी ड्राई आइस के इस्तेमाल के बिना आखिरी मिनट में अचानक पलट गए, इसलिए अमेरिकियों ने मौसम में कोई आफत पैदा नहीं की। फिर भी बड़ी शक्तियों के साथ छेड़छाड़ करना जिन्हें वो नहीं समझते थे, एक बड़ा खतरा था जो सचमुच हम सभी को खत्म कर सकता था। ऑपरेशन बिग बज। दोस्तों, अमेरिका को पिछले 100 सालों में हासिल की गई हथियारों की अपनी कामयाबी पर बहुत ही गर्व है, लेकिन एक ऐसा हथियार भी है जिसके बारे में पब्लिक नहीं जानती। 1950 के दशक में यूएस आर्मी केमिकल कॉर्प ने जानवरों को हथियार के रूप में इस्तेमाल करने की प्रैक्टिकलिटी का चुपचाप परीक्षण करने का फैसला किया। लेकिन हम यहाँ उन कुत्तों या बिल्लियों द्वारा हमला किए जाने की बात नहीं कर रहे हैं जिनके पंजे में बंदूक बंधी हुई है। थोड़ा छोटा सोचिए, मच्छर की तरह। जी हाँ, अमेरिका ने दुनिया में सबसे ज्यादा परेशान करने वाले जानवर को लिया और उन्हें एक हथियार में बदलने की कोशिश की। मच्छर उन बीमारियों को कैरी कर सकते हैं जो उन्हें अफेक्ट नहीं करती, लेकिन उन इंसानों को अफेक्ट करती हैं जिन्हें वो काटते हैं, जैसे येलो फीवर। ये बीमारी लगभग 10 दिनों में एक पेशेंट को मार सकती है और अफ्रीका के कुछ हिस्से में ये एक खतरनाक महामारी है जहां मच्छर पनपते हैं। इसलिए अगर केमिकल कॉप ये पता लगा सके कि बीमार मच्छरों के झुंड को भीड़ भाड़ वाली जगहों पर छोड़ना कितना अच्छा होगा, तो वो इस खतरनाक ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं और दुश्मनों के खिलाफ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन उन्हें कैसे पता चला कि इस तरह का एंटोमोलॉजिकल हमला कामयाब होगा? इसका भयानक जवाब था, इन लोगों ने अपने ही मासूम लोगों पर परीक्षण किया। 1955 में जॉर्जिया के सवाना में 3 लाख से ज्यादा अनइन्फेक्टेड मच्छरों को छोड़कर ऑपरेशन बिग बस चलाया गया। रुकिए, ये वही शहर है ना जो बाद में प्रोजेक्ट सीरस की चपेट में आया था? लगता है उन लोगों को आराम नहीं मिल रहा था। फिर 1956 में फ्लोरिडा के एवन पार्क में रिहायशी इलाकों में और 6 लाख मच्छरों को छोड़ा गया। तब आर्मी ने अनुमान लगाया कि शहर के चारों ओर बिछाए गए जाल में से कितने मच्छर घरों में घुसे और लोगों को काटा। डेटा इकट्ठा करने के बाद वैज्ञानिकों ने अनुमान लगाया कि इन्फेक्टेड मच्छरों को बड़े भीड़ भाड़ वाले शहरों में फैलाने पर हर मौत पर सिर्फ उनतीस सेंट्स खर्च होगा। ये खतरनाक रूप से तेज था, लेकिन एकमात्र समस्या नहीं थी। अगर किसी ने हाल ही में कोशिश की है तो आप मच्छरों को कंट्रोल नहीं कर सकते। जानबूझकर उनकी आबादी बढ़ाने की वजह से रिप्रोडक्शन रेट बहुत ज्यादा हो जाएगा, जिससे अरबों नहीं खरबों मच्छर पूरे देश पर हमला कर सकते हैं। आधिकारिक रिकॉर्ड बताते हैं कि इन्फेक्टेड मोज बमों में कभी विस्फोट नहीं किया गया और उन्नीस सौ बहत्तर में इस तरह के हथियारों को इस्तेमाल करने पर रोक लगा दी गई थी।
कौन जानता है कि ये भविष्य में किसी भी देश को इस तकनीक का इस्तेमाल करने से रोकने के लिए काफ़ी होगा। भाई, अपनी कयामत की तैयारियों की लिस्ट में मच्छरदानी और बग स्प्रे को भी जोड़ लेना। दोस्तों, इन सब के बाद भी मुझे आशा है कि हम सब ज़िंदा हैं। तो आपको इनमें से कौन सा एक्सपेरिमेंट सबसे ज़्यादा वाहियात लगा, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएँ। भाई, मैं तो अपनी बाकी की ज़िंदगी बिताने के लिए एक बंकर ढूँढने जा रहा हूँ। <laughs> देखने के लिए शुक्रिया।